Identify the processes shown and mark them on the indicator diagrams below. तो हमारे पास एक ये पी टी ग्राफ है ना, और इसमें कुछ प्रोसेसेस दिए हुए हैं, ए से बी, बी से सी, सी बी सी से वापस ए। तो आपको पता करना है वन टू थ्री क्या है, यहाँ वन टू थ्री प्रोसेसेस क्या है, हम उनको लिखेंगे और फिर उनके V T and P T indicator graph भी बनाएंगे। तो हम सॉल्व करें उससे पहले आप वीडियो को पॉज करो और क्वेश्चन को सॉल्व करो। सॉल्व करना शुरू करते हैं। हम सबसे पहले देखते हैं प्रोसेस नंबर वन को। तो हमारे पास आ जाता है प्रोसेस नंबर वन। अब देखो वन में क्या है, हम देख के बता सकते हैं। यहाँ पर हमारे पूरे प्रोसेस में टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो ये है आइसोथर्मल। लेकिन आइसोथर्मल एक्सपेंशन है या कंप्रेशन है, कैसे पता कर सकते हैं? देखो हमारे पास P V is equal to N R T होता है ना, P V is equal to N R T. अब प्रेशर तो कांस्टेंट हो गया, तो अगर हमारा प्रेशर बढ़ेगा, यहाँ पर हम देखते हैं ऊपर जा रहे हैं तो हमारा प्रेशर बढ़ रहा है, इसका मतलब वॉल्यूम कम हुआ होगा। वॉल्यूम कम हो रहा है तो उसको हम क्या लिखेंगे, कंप्रेशन, है ना, कंप्रेशन। ठीक, अब देखते हैं प्रोसेस नंबर टू। इस तरीके से हम सारी चीज़ें लिखते जाएंगे। सेकेंड प्रोसेस के लिए देखो यहाँ हम देख के बता सकते हैं, यहाँ पर हमारा प्रेशर कांस्टेंट है, तो इसको हम क्या लिख देंगे, isobaric pressure is equal to constant. यहाँ पर प्रेशर कांस्टेंट है लेकिन हम इस तरफ जा रहे हैं, टेम्परेचर बढ़ रहा है। अगेन देखो हमारे पास क्या होता है, P V is equal to N R T. अब यहाँ पर प्रेशर कांस्टेंट है, इस तरफ जब मैं जा रहा हूँ तो मेरा टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है यानी कि वॉल्यूम भी बढ़ा होगा, तो ये हो जाएगा आइसोबैरिक एक्सपेंशन, है ना। फिर आ जाता है हमारा process number third. Process number third में देखो एक स्ट्रेट लाइन है जो कि ओरिजिन से पास हो रही है, तो P और T के ग्राफ में स्ट्रेट लाइन जो ओरिजिन से पास होती है उसमें वॉल्यूम कांस्टेंट रहा होगा, तो ये हो जाएगा आइसोकोरिक। कैसे पता चला मुझे वॉल्यूम कांस्टेंट होगा? देखो P V is equal to N R T होता है, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ P is equal to N R upon V times T. तो ये वही लाइन की इक्वेशन आ गई है, Y is equal to M X, ठीक है। इस तरीके से हम देख सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर मैं इस तरफ आ रहा हूँ, टेम्परेचर कम हो रहा है, टेम्परेचर कम हो रहा है, प्रेशर भी कम होगा, तो इसको मैं क्या बोलूँ, इसको मैं कूलिंग बोल देता हूँ, आइसोकोरिक कूलिंग।
टेम्परेचर कम हो। तो हमारे पास तीनों प्रोसेसेस आ चुके हैं। अब इसी इंफॉर्मेशन का यूज़ करके मैं यहाँ पर दोनों इंडिकेटर डायग्राम और बना दूंगा। तो पहले देखते हैं वीटी ग्राफ। हम स्टार्ट करेंगे, पॉइंट कहीं ऐसा लेंगे जहाँ से हम चारों तरफ जा पाने का हमारे पास स्कोप हो, या कोने से स्टार्ट मत करना, इधर कहीं कोनों से स्टार्ट मत करना, बीच से स्टार्ट करते हैं। यहाँ से मान लो मैंने स्टार्ट कर दिया। सबसे पहले मुझे बनाना है process number one, isothermal compression. Isothermal है, यहाँ पर टेम्परेचर इस एक्सिस पे है, तो हमारे पास टेम्परेचर में कोई भी चेंज इधर उधर नहीं हो सकता। हमारा ग्राफ या तो ऊपर आएगा या नीचे जाएगा। अब इस पॉइंट से अगर मैं स्टार्ट करता हूँ और कंप्रेशन है ना, तो वॉल्यूम कम होना है, तो इस तरीके से मेरे पास ग्राफ आने वाला है। तो ये तो यार नीचे आ रहा है, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको और ऊपर से स्टार्ट करता हूँ इस तरीके से। ये है स्टार्टिंग पॉइंट, ये है एंड का पॉइंट, और इसको मैं देखो हमने स्टार्ट कहाँ से किया है, ए से, तो ये हो जाएगा हमारा ए। ए से हम इस तरीके से आए और इधर कहीं पर हमारे पास पॉइंट बी आ गया होगा। यह हो गया हमारा आइसोथर्मल कंप्रेशन। आइसोथर्मल इस तरफ आ रहे हैं, वॉल्यूम कम हो रहा है, compression. Next is isobaric expansion. Isobaric, अच्छा यहाँ पर वीटी ग्राफ में देखो PV is equal to N R T होता है। अगर प्रेशर कांस्टेंट हो जाए तो मैं क्या लिख सकता हूँ, volume is equal to N R T upon P. तो volume is proportional to temperature. एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ हमें मिलेगा इस तरीके से। और अब यहाँ से मैं इधर भी आ सकता हूँ, देखो इस तरफ या फिर इस तरफ। कौन सा वाला ग्राफ सही होने वाला है, हमें पता है हमारे पास आइसोबैरिक एक्सपेंशन है, वॉल्यूम बढ़ना चाहिए। तो देखो अगर मैं इधर जाऊंगा तभी वॉल्यूम बढ़ेगा। यहाँ पर मेरा जो सेकंड ग्राफ आ जाता है वो इस तरीके से कुछ ग्राफ आएगा, ओरिजिन से पास होती हुई स्ट्रेट लाइन पर ऐसे मैं कहीं जाने वाला हूँ इस तरीके। This is process number two, इससे पहले था प्रोसेस नंबर वन। अभी तक मुझे पता नहीं है पॉइंट सी कहाँ पर आएगा, तो अभी मैं उसको मार्क नहीं करूँगा। नेक्स्ट प्रोसेस और देख लेते हैं क्या है, उसके बाद हम उसे भी मार्क करेंगे। नेक्स्ट प्रोसेस है आइसोकोरिक कूलिंग। तो इसमें वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा और उसके बाद कूलिंग है, है ना, टेम्परेचर कम होना है। तो मान लो यहाँ से आइसोकोरिक इस तरीके से आता, क्योंकि कूलिंग इस तरफ होनी है, और इस तरीके से कूल होगा कि वापस हम पॉइंट ए पर पहुँच जाएं। यहाँ से पॉइंट ए पर अभी तो नहीं पहुँचा, यानी यहाँ से थोड़ा और ऊपर गया होऊंगा और फिर इस तरीके से आया होऊंगा। तो मेरे पास प्रोसेस नंबर थ्री हो जाता है ये। This is process number three. Process two को फिर से थोड़ा मॉडिफाई करो तो हमें सारे के सारे हमारे पॉइंट्स मिल जाते हैं। बी है, ए है और ये है पॉइंट नंबर सी। इस तरीके से हमने इंडिकेटर डायग्राम कन्वर्ट कर लिया। नेक्स्ट केस ये वाला है, तो इसको बनाते हैं, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
सॉल्व करना शुरू करते हैं। हमारे पास देखो पहला प्रोसेस है आइसोथर्मल कंप्रेशन। अच्छा, ये ग्राफ है पीवी ग्राफ है ना, तो हमारे पास जो पीवी ग्राफ में आइसोथर्मल ग्राफ होता है वो इस तरीके का होता है। अब इसमें भी कंप्रेशन है, है ना, आइसोथर्मल कंप्रेशन, यानी कि वॉल्यूम कम हो रही होगी, तो हम यहाँ कहीं से स्टार्ट करेंगे और यहाँ कहीं पर पहुँचेंगे। ये हमारा प्रोसेस नंबर वन होने वाला है। इसको मैं ड्रॉ कर लूँगा इस तरीके से। This is process number one. Start हमने कहाँ से किया था, ए से बी तक हम गए हैं। तो let's say this is our point A, this is our point B. अभी के लिए मार्क कर दिया, कुछ भी चेंजेस होंगे तो हम उसको एडिट कर सकते हैं। सेकेंड पार्ट हमारे पास आइसोबैरिक एक्सपेंशन है, प्रेशर कांस्टेंट रहेगा, एक्सपेंशन होगा इस तरीके से। तो हमारे पास सेकेंड वाला प्रोसेस ये कुछ ऐसा आने वाला है, कहाँ तक जाएगा अभी मुझे नहीं पता। थर्ड वाला देखते हैं, आइसोकोरिक कूलिंग है। तो आइसोकोरिक यानी कि इस लाइन पे कहीं आएगा, और अभी हम इस लाइन पे भी थे और फिर कूल होकर के हम फिर से यहाँ पर आ जाएंगे। तो हमारे पास एक्चुअली ये पॉइंट आने वाला है यहाँ तक, इसको मैं ऐसे ड्रॉ कर देता हूँ, और ये हो गया हमारा process number three. This was our process number two, this must be point C. इस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। और एक एग्जाम्पल देखते हैं। Identify the processes shown and mark them on the indicator diagrams below. Again same चीज़ हमें करनी है, लेकिन इस बार प्रोसेस हमारा थोड़ा सा अलग है। तो इस बार पीटी ग्राफ दिया हुआ है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ए से स्टार्ट करते हैं। ए से भी प्रोसेस नंबर जो वन है, तो हमारे पास process number one. Process number one के बारे में आप क्या बोल सकते हो? हमें ग्राफ देख के पता चल रहा है इस प्रोसेस में टेम्परेचर की वैल्यू देखो कांस्टेंट है, तो ये जो भी आएगा वो आएगा आइसोथर्मल, है ना, आइसोथर्मल। अच्छा, आइसोथर्मल एक्सपेंशन है या कंप्रेशन है, कैसे पता करोगे? देखो हमारे पास इक्वेशन होती है P V is equal to N R T. अब यहाँ पे क्योंकि टेम्परेचर कांस्टेंट है तो ये वैल्यू एक कांस्टेंट आ जाएगी। अगर हमारा ऊपर जा रहे हैं तो देखो प्रेशर इनिशियल से फाइनल प्रेशर बढ़ रहा है, प्रेशर हमारा बढ़ रहा है तो वॉल्यूम कम होगा, वॉल्यूम कम होगा तो ये बन जाता है हमारा कंप्रेशन, है ना।
ऑलराइट, सेकेंड प्रोसेस देखते हैं। सेकेंड प्रोसेस में क्या हो रहा है हमारे पास? सेकेंड प्रोसेस में प्रेशर कांस्टेंट है, तो ये जो भी बनेगा ये हो जाएगा आइसोबैरिक, है ना, प्रेशर कांस्टेंट आ गया। अच्छा, यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, ये एक्सपेंशन है या कंप्रेशन है, कुछ बता सकते हो आप इसके बारे में? तो इसमें हम लिखेंगे P V is equal to N R T. देखो यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ रहा है, इनिशियल और फाइनल में इधर मैं जाता हूँ यानी टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ेगा, प्रेशर कांस्टेंट है यानी वॉल्यूम भी बढ़ेगा। टेम्परेचर गोज अप, इसका मतलब वॉल्यूम भी goes up, this is isobaric expansion. Okay, ठीक। प्रोसेस नंबर थ्री देखते हैं। प्रोसेस नंबर थ्री में हमारे पास सीधे सीधे हमें पता चल रहा है टेम्परेचर कांस्टेंट है, ये फिर से आइसोथर्मल हो जाएगा, है ना। और देखो जब हम ऊपर जा रहे थे आइसोथर्मल में तो वो कंप्रेशन था, अब मैं सीधे सीधे बता सकता हूँ, अब अगर नीचे आ रहा हूँ तो वो ज़रूर एक्सपेंशन होगा, एक्सपेंशन। और सिमिलरली हमारा जो फोर्थ प्रोसेस है, अगेन देखो सिमिलर प्रोसेस है दोनों, एक इधर जा रहा था एक इधर आ रहा है, तो ये क्या है, ये हो जाएगा आइसोबैरिक। आइसोबैरिक में अगर ये वाला था हमारा एक्सपेंशन तो ये ज़रूर होगा हमारा कंप्रेशन। ठीक है, तो हमने चारों प्रोसेस आइडेंटिफाई कर लिए। अब हमें यहाँ पर उसको ड्रॉ करना है, तो पहला वाला मैं ड्रॉ करूँगा, दूसरा वाला आप लोग ड्रॉ करना। तो लेट्स बिगिन। हम स्टार्ट करते हैं पॉइंट ए से, कहीं पे भी एक अच्छी सी जगह बीचों बीच कहीं पे लो, पॉइंट ए मार्क कर दो, है ना। पॉइंट ए से पहला प्रोसेस है आइसोथर्मल कंप्रेशन। तो आइसोथर्मल देखो यहाँ पर इस एक्सिस पे टेम्परेचर है, तो हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। यहाँ तो यहाँ से मैं ऊपर जाऊँगा या फिर यहाँ से नीचे आऊँगा, लेकिन ये है कंप्रेशन, तो यहाँ पर हमारा वॉल्यूम कम हो रहा है, तो इससे हमें पता चल जाता है हमारा जो फर्स्ट प्रोसेस है वो इस तरीके से कुछ आएगा ऐसे, है ना। दिस विल बी ए से बी, कुछ इस तरीके से हमारा प्रोसेस आ गया फर्स्ट। सेकेंड प्रोसेस बताओ, आइसोबैरिक एक्सपेंशन। अच्छा, वीटी ग्राफ में प्रेशर कांस्टेंट हो तो कैसे दिखता है हमारे पास? PV is equal to N R T, यहाँ पे V is equal to N R upon P times T हो जाएगा। तो volume will be proportional to temperature, यानी एक स्ट्रेट लाइन आने वाली है जिसमें हमारे पास प्रेशर कांस्टेंट होता है। अब यहाँ से जो भी प्रोसेस होगा वो straight line passing through the origin होने वाली है, तो हमारा सेकंड प्रोसेस इस लाइन पर होना चाहिए।
इस लाइन पे भी देखो, या तो मैं इधर जाऊंगा या मैं इधर आऊँगा। कैसे पता चलेगा? देखो ये है एक्सपेंशन, तो ये वाला ऑप्शन करेक्ट है क्योंकि इस ऑप्शन में ही इनिशियल वॉल्यूम यहाँ था और फाइनल वॉल्यूम यहाँ था। देखो वॉल्यूम बढ़ रहा है, ये हमारा प्रोसेस हो जाएगा और यहाँ पर ही मैं मार्क कर दूंगा सी। अब देखो यहाँ पर बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, आइसोथर्मल कंप्रेशन ऐसे होता है, आइसोथर्मल एक्सपेंशन इसका ठीक उल्टा हो जाएगा ना, तो ऊपर की तरफ यहाँ से हमें इस तरीके से ग्राफ जाना है। तो सी से जो हमारा थर्ड प्रोसेस होगा वो कुछ इस तरीके का आने वाला है ना। कहाँ तक ऊपर जाएंगे अभी हमें नहीं पता, उसके बारे में हमें पता चलेगा चौथे प्रोसेस है जो है आइसोबैरिक कंप्रेशन। अच्छा ये भी था आइसोबैरिक है ना, तो ओरिजिन से पास होती हुई लाइन है इस तरीके से, दूसरी भी ओरिजिन से पास होती हुई लाइन ही होगी जो यहाँ पर इन दोनों को कनेक्ट करेगी, लेकिन ये इधर जा रहा था तो ये वाला इधर आने वाला है और यही हो जाता है हमारा चौथा प्रोसेस इस तरीके से। This will be a fourth process. ये पॉइंट हो जाता है हमारा D, A B C D. हमने सारे पॉइंट्स बना दिए, सारे प्रोसेसेस मार्क कर लिए। इस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। अब आता है पार्ट ये वाला जिसमें पीवी डायग्राम बनाना है। ये तो बहुत आसान होता है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। ओके, सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे, कहीं पर भी एक पॉइंट ले लो। यहाँ पर मान लो मैंने पॉइंट ले लिया है और लेट्स कॉल इट ए. सबसे पहला प्रोसेस है हमारे पास आइसोथर्मल कंप्रेशन। एक आइसोथर्म बनाया जाए यहाँ से ऐसा, यहाँ से स्टार्ट करके मैं आइसोथर्मल प्रोसेस, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। कौन सा वाला होगा? आइसोथर्मल कंप्रेशन, वॉल्यूम कम होना है, है ना। यहाँ से हम इस तरफ जाएंगे और ये हो जाएगा हमारा process number one. This is first process. Second process is isobaric expansion. अब आपको क्लियरली दिख रहा है आइसोबैरिक होगा तो इस स्ट्रेट लाइन पे होगा और एक्सपेंशन है तो हम इधर कहीं जाने वाले हैं। This will be our process number two. फिर उसके बाद फिर से आ जाता है हमारे पास आइसोथर्मल एक्सपेंशन। तो हमें अब एक फिर से आइसोथर्म यहाँ से बनाना पड़ेगा इस तरीके से। आइसोथर्म है, यहाँ पर से मेरा ग्राफ ऊपर भी जा सकता था, नीचे भी आ सकता था, है ना। टेम्परेचर कांस्टेंट है, एक्सपेंशन है, है ना, एक्सपेंशन है तो वॉल्यूम बढ़ रहा है। यहाँ पर जो भी वॉल्यूम था ये वाला, उससे हम इधर की तरफ जाने वाले हैं। इस लाइन पर मैं इधर कहीं जाऊंगा। ऑलराइट, और फोर्थ जो प्रोसेस है वो फिर से है आइसोबैरिक कंप्रेशन। मान लो यहाँ आ गया, यहाँ से आइसोबैरिक कंप्रेशन इस लाइन पे कहीं हो सकता है, इस तरफ आना है, वॉल्यूम कम करना है और इस तरीके से कम करना है कि कम करते करते हम पॉइंट ए तक पहुँच जाए, है ना, पॉइंट ए तक, यानी ये वाला या तो यहाँ तक गया होगा और फिर इस तरीके से वापस आएगा। तो दोनों को हमें थोड़ा थोड़ा एडजस्ट कर देना है। ये आ जाएगा यहाँ तक और ये वाला आ जाएगा यहाँ तक। पॉइंट्स मार्क कर देते हैं, ए से स्टार्ट किया था, फिर हम बी पे गए थे, फिर हम सी पे गए थे, फिर हम डी पे गए थे। और ये बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल था। इसमें हमें एक चीज़ मेंशन करनी पड़ेगी, these are isotherms, है ना। यहाँ पर भी मुझे लिखना चाहिए आइसोथर्म्स। क्यों लिख दिया? क्योंकि देखो ये है पीवी ग्राफ और यहाँ पे कंफ्यूजन का ऑप्शन है। पीवी ग्राफ में ऐसे जो ग्राफ होते हैं वो एडियाबेटिक का भी ग्राफ कुछ ऐसा ही दिखता है, है ना। तो लिख देने से कंफ्यूजन का स्कोप ख़त्म हो जाता है। और एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Identify the processes shown and mark them on the indicator diagrams below. Same चीज़ करनी है, हमारे पास कुछ प्रोसेसेस दिए हुए हैं 1 2 3 एंड 4, पता करो कौन से हैं, यहाँ पे लिखना उनको और उसके बाद अपने पीवी डायग्राम्स हम बनाने वाले हैं, पीवी या वीटी जो भी पूछे। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। सॉल्व करना शुरू करते हैं, स्टार्ट करेंगे यहाँ से। तो हमारे पास जो पहला प्रोसेस है, बताओ ये क्या है। इसमें हमारे पास टेम्परेचर कांस्टेंट है। तो प्रोसेस नंबर 1 ये है आइसोथर्मल। एक्सपेंशन है या कंप्रेशन, जल्दी बताओ। तो यहाँ पर देखो हमारे पास इक्वेशन होती है PV is equal to N R T. ऊपर मैं जा रहा हूँ तो प्रेशर बढ़ रहा है, प्रेशर बढ़ रहा है, वॉल्यूम कम हो जाएगा, तो इसको मैं बोलूँगा compression. Alright, let's go to process number 2। यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारे पास प्रेशर कांस्टेंट है, दिस इज आइसोबेरिक. आइसोबेरिक क्या है, यहाँ पर हमारे पास प्रेशर कांस्टेंट है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो हम लिख सकते हैं P V is equal to N R T होता है। प्रेशर कांस्टेंट है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, यानी कि वॉल्यूम भी बढ़ा होगा, तो ये आइसोबैरिक एक्सपेंशन आ जाएगा। ऑलराइट, प्रोसेस नंबर 3, यहाँ पर क्या हो रहा है, देखो अगेन हमारे पास इस प्रोसेस में टेम्परेचर की वैल्यू एक फिक्स्ड है, T is equal to constant, इसको मैं फिर से लिख दूंगा आइसोथर्मल। और अब आप देखोगे ऊपर जाते थे तो कंप्रेशन होता था, सेम लॉजिक से आप देखोगे नीचे आएंगे तो हमारे पास इस बार एक्सपेंशन होगा।
ऑलराइट, और चौथा प्रोसेस जो है, चौथा प्रोसेस एक स्ट्रेट लाइन है जो कि ओरिजिन से पास हो रही है। ओरिजिन से जब भी कोई स्ट्रेट लाइन पास हो जाए तो वो हमारे पास क्या बनता है, यहाँ पर देखो P is equal to N R T upon V, ये वाली वैल्यू कांस्टेंट है तो V is equal to constant हमारे पास आ गया। तो हमारा जो प्रोसेस हो जाता है वो एक्चुअली हो जाएगा एक आइसोकोरिक, आइसोकोरिक हो गया और टेम्परेचर डाउन हो रहा है ना, तो कूलिंग, ठीक है। जब यहाँ से मैं यहाँ आ रहा हूँ तो टेम्परेचर हमारा कम हो रहा है, आइसोकोरिक कूलिंग। चारों प्रोसेसेस हमें पता चल गए। इसके बाद हमें बनाना है वीटी ग्राफ, तो वीडियो को पॉज करो और बनाने की कोशिश करो। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रोसेस है हमारा आइसोथर्मल कंप्रेशन, है ना। तो आइसोथर्मल यानी कि टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, तो या तो हम ऊपर जाएंगे या नीचे आएंगे, और क्योंकि ये कंप्रेशन है यानी कि वॉल्यूम कम हुई होगी, तो हमारे पास पहला प्रोसेस तो इस तरह की एक स्ट्रेट लाइन आने वाली है। यहाँ पे मैं मार्क करूँगा दिस इज़ ए, और यहाँ से नीचे की तरफ इधर कहीं आ जाएंगे, हमारे पास ये होगा पॉइंट नंबर बी। ये है हमारा process number one. Next process क्या है, आइसोबेरिक एक्सपेंशन। यहाँ पे वीटी ग्राफ में प्रेशर कांस्टेंट होगा तो क्या होगा, देखो PV is equal to N R T होता है। प्रेशर कांस्टेंट है तो मैं लिख दूंगा V is equal to N R upon P times T। तो V is proportional to to एक स्ट्रेट लाइन जो कि ओरिजिन से पास होती है। इस तरीके से हमें ग्राफ नंबर टू आने वाला है, स्ट्रेट लाइन ओरिजिन से पास होती है, ऐसा कुछ ग्राफ जाएगा। इसमें भी हमारे पास एक्सपेंशन है, वॉल्यूम बढ़ना चाहिए। यहाँ से वॉल्यूम इस तरफ जाऊंगा तो देखो वॉल्यूम इस तरीके से बढ़ेगा। ये हो जाता है हमारा ग्राफ में प्रोसेस नंबर टू। फिर उसके बाद प्रोसेस नंबर थ्री क्या है, आइसोथर्मल एक्सपेंशन है। तो यहाँ पर देखो आइसोथर्मल एक स्ट्रेट लाइन आई, उसमें भी एक्सपेंशन होने वाला है इस तरीके से। तो हमारे पास प्रोसेस नंबर थ्री यहाँ कहीं आएगा, ऊपर की तरफ जाने वाला वो है ना, ऊपर भी कहाँ तक जाएगा अभी मुझे नहीं पता, तो चौथे प्रोसेस से मुझे पता चलेगा। चौथा प्रोसेस है आइसोकोरिक कूलिंग। चौथा प्रोसेस जो भी होगा उसमें वॉल्यूम कांस्टेंट रहने वाली है और वो कूलिंग होगी तो वो इस तरफ आने वाला है। तो हमारे पास यहाँ से स्ट्रेट लाइन इस तरीके से कहीं से आ सकती है और वो पहुँचनी चाहिए ए तक। तो हमारे पास जो एक्चुअली स्ट्रेट लाइन आएगी चौथे प्रोसेस की वो आ जाएगी ये वाली। This is process number four. इससे मुझे पता चलता है मेरा प्रोसेस नंबर थ्री ये हो जाता है। ए से स्टार्ट किया था, ये था पॉइंट बी, ये हो जाएगा सी, ये हो जाएगा पॉइंट डी। तो उसको मार्क कर देते this is C, this is point number D. बहुत ही अच्छा सवाल था। अब इसी प्रोसेसेस का आपको बनाना है पीवी ग्राफ, तो वीडियो को पॉज करो, पीवी ग्राफ बनाओ।
इस प्रोसेस का पीवी ग्राफ बनाते हैं। सबसे पहला प्रोसेस है आइसोथर्मल कंप्रेशन। तो आइसोथर्मल इस बार कितने प्रोसेसेस हैं हमारे पास? आइसोथर्मल दो हैं, तो हमें एक्चुअली दो इस तरीके से आइसोथर्म पहले ही बना लेने चाहिए, है ना। एक आइसोथर्म हमारा ये हो जाएगा, दूसरा आइसोथर्म हमारा ये हो जाएगा। दो आइसोथर्मल प्रोसेसेस तो हमारे पास हैं। ऑलराइट, पहला प्रोसेस है आइसोथर्मल कंप्रेशन, फिर उसके बाद है आइसोबैरिक एक्सपेंशन। यहाँ से मैं इधर आऊँगा, फिर आइसोबैरिक एक्सपेंशन हो जाएगा, फिर आइसोथर्मल एक्सपेंशन होगा, देखो इस तरीके से, और फिर आइसोकोरिक कूलिंग हो जाएगी इस तरीके से। तो मेरा कुछ ऐसा प्रोसेस आने वाला है, एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं। स्टार्ट करेंगे, पॉइंट नंबर ए मान लो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ इस बार। पहला है आइसोथर्मल कंप्रेशन, तो टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हुए इसको कंप्रेस कर दो। कंप्रेस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इधर आएंगे तो वॉल्यूम कम होगा और यहाँ से आइसोथर्मल प्रोसेस या तो ये होगा या ये होगा, तो हमें ये वाला प्रोसेस ही चुनना पड़ेगा। ये बन जाता है हमारा process number one, this is process number one. Second process क्या है? आइसोबैरिक एक्सपेंशन। प्रेशर को कांस्टेंट रखते हुए वॉल्यूम बढ़ाना है। देखो इस तरफ जाते हैं वॉल्यूम बढ़ता है। सेकंड हो जाएगा हमारा ये वाला प्रोसेस, दिस इज टू। फिर उसके बाद है आइसोथर्मल एक्सपेंशन। यहाँ से फिर आइसोथर्मल प्रोसेस करोगे तो आप या तो इधर जाओगे या इधर जाओगे, लेकिन एक्सपैंड करना है, वॉल्यूम बढ़ना चाहिए, तो हमारे पास ये आ जाता है हमारा प्रोसेस नंबर थ्री। फिर चौथा प्रोसेस है आइसोकोरिक कूलिंग, वॉल्यूम कांस्टेंट रखते हुए टेम्परेचर कम करना है। तो ये था हायर टेम्परेचर वाला आइसोथर्म, ये था लोअर टेम्परेचर। वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा यानी इस लाइन पे, तो इस लाइन पे हम यहाँ से नीचे आएंगे इस तरीके से, और नीचे आएंगे तो वापस ए से मिलना चाहिए था, तो इसको या तो मैं छोटा करूँ, है ना, इस तरीके से इसको छोटा करेंगे, ये मैं यहाँ तक बनाता हूँ इस तरीके से, ये प्रोसेस नंबर थ्री और ये हो जाएगा मेरा प्रोसेस नंबर फोर। ये था पॉइंट ए, ए से स्टार्ट किया, फिर हम पहुंच गए बी पर, बी से पहुंच गए सी पर, सी से पहुंच गए डी पर। हमने सारे के सारे ग्राफ्स बना लिए इंडिकेटर डायग्राम्स के। बहुत अच्छे जितने भी क्वेश्चंस बन सकते थे हमने सारे कर लिए। एक क्वेश्चन देखेंगे जो <laughs> प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। The PT indicator diagram for an ideal gas is shown in the figure where AC is an adiabatic process. तो हमारे पास AC is an adiabatic process. तो यहाँ पे देखो कम कंफ्यूजन हमें हो सकता था कि ये क्या है आइसोथर्म। आइसोथर्म तो यहाँ पर होगा नहीं, टेम्परेचर कांस्टेंट है तो आइसोथर्म ऐसा होता है, पर ठीक है इन्हें बता दिया, इसको मैं लिख देता हूँ, this is adiabatic. Alright, find the corresponding PV diagram. तो बहुत ही आसान सवाल है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अब इसको सॉल्व कैसे करें? हम हर एक प्रोसेस को यहाँ पे लिखेंगे नहीं ये कौन सा प्रोसेस था, ये कौन सा प्रोसेस था, ये कौन सा प्रोसेस था, बल्कि एलिमिनेशन करना शुरू कर देते हैं। ठीक है, देखो यहाँ पर मैं देखता हूँ बी से ए, अच्छा इनने हमें एरो भी बना करके नहीं देखी है ना, क्या हुआ, अच्छा ठीक है नहीं दिया, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ए से बी जो भी प्रोसेस है उसमें टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो ए से बी देखो यहाँ पर जो प्रोसेस दिखा है मैं देख के बता रहा हूँ, इसमें तो वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो ये वाला हमारा गलत हो गया, ये तो आंसर हो ही नहीं सकता, इसको कंसिडर ही नहीं करना है हमें। ए से बी टेम्परेचर कांस्टेंट बाकी सब में कहाँ से, ए से बी ये आइसोथर्म हो सकता है, पीवी में आइसोथर्म ऐसा ही होता है। देखो हमारे जो पीवी ग्राफ होता है ना, प्रेशर वॉल्यूम, उसमें आइसोथर्म ऐसा होता है और एडियाबेटिक थोड़ा स्टीप होता है, नीचे की तरफ होता है, उसका एंगल ज़्यादा होता है, राइट। तो ए से बी ये भी ऑप्शन हो सकता है, ये भी ऑप्शन हो सकता है। यहाँ पे आप देखोगे ए बी को उन्होंने नीचे कर दिया है, ए सी ऊपर कर दिया, तो ये भी उल्टा हो रखा है, ये भी गलत है, है ना, ये गलत है, ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता। फिर ए से सी देखते हैं, adiabatic process. Adiabatic process PV diagram में कैसा होता है, ए सी ऐसा होता है, हाँ ये हो सकता है। ए सी ये तो आइसोकोरिक बना दिया, ये भी नहीं हो सकता, तो इसको भी हटाओ, ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता, करेक्ट। अब देख लेते हैं बी सी जो प्रोसेस है, तो बी सी प्रोसेस एक स्ट्रेट लाइन है, isobaric process है। बी सी यहाँ पर भी स्ट्रेट लाइन थी, यहाँ भी स्ट्रेट लाइन थी, यहाँ भी स्ट्रेट लाइन थी, यहाँ भी स्ट्रेट लाइन थी, तो बी सी से हमें कोई इन्फॉर्मेशन खास मिल नहीं रही है, लेकिन उससे भी पता कर सकते थे। यहाँ एलिमिनेशन से हम देखते हैं कि हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा है, ऑप्शन नंबर बी, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर है। हमने बहुत सारे इंडिकेटर डायग्राम्स को कन्वर्ट कर लिया है और आपको ये वीडियो पसंद आया तो बता दूं कि ये वीडियो crashup YOLO series का एक छोटा सा हिस्सा था। पूरी की पूरी YOLO Series एब्सोल्युटली फ्री में अवेलेबल है। Links are in the description, colourful notes भी आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। सारी की सारी YOLO Series देखता लो, लेकिन उससे पहले प्लीज़ इस क्यू आर कोड को स्कैन करो, कुछ अमाउंट डोनेट करो, मेरी मदद करो ताकि मैं ऐसे और भी वीडियोज़ आपके लिए बना के ला पाऊँ। हम मिलेंगे YOLO Series में, इंतजार कर रहा हूँ मैं आपको। साथ में व्लॉग्स भी देखना, ये वीडियोज़ कैसे बनते हैं और मैं ऊट पटांग क्या क्या मस्तियाँ करता हूँ, सब कुछ व्लॉग में आ जाओ। All the links are in the description.